अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी आ, मैं फिर से हाज़िर हूँ आज एक नए व्लॉग में। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। तो उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ, जो आपने थंबनेल पर पढ़ा है वो भी मैं आपके साथ इंशाअल्लाह डिस्कस करूँगी। तो सबसे पहले आप लोगों को बहुत बहुत आ, मैं शुक्रिया अदा करती हूँ आप सबका कि आप लोगों ने मेरी वीडियोस पसंद की। रमज़ान प्रेप की वीडियो काफ़ी पसंद की लोगों ने। <clears throat> उसके अलावा जो मेरी वायरल वीडियोस हैं उन पर भी अभी तक व्यूज़ आ रहे हैं और जो जितने भी माशाल्लाह से मेरे न्यू सब्सक्राइबर्स आए हैं उन सबको मैं welcome करती हूँ अपने चैनल पर। और मैं आप लोगों को बता दूँ उन सब्सक्राइबर्स को कि मैं मिक्स कंटेंट बनाती हूँ, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को फुल वॉच किया करें। और मल्टीपल कंटेंट मैं आपके साथ लेकर आती हूँ, लेकिन ज़्यादातर मेरा वज़ीफ़ा और टिप्स का चैनल है, तो प्लीज़ इस चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को लाज़मी वॉच करके लाइक कर दिया करें। तो जी चलें स्टार्ट करते हैं अपना व्लॉग। तो सबसे पहले तो मैं क्या कर रही थी, मैं यहाँ पर बना रही थी शिमला मिर्च पनीर रेसिपी, आप लोग इस पर देख सकते हैं। अच्छा, मिक्स कंटेंट जो मैं कह रही हूँ, जैसे मेरा मल्टीपल कंटेंट है, तो आ, मतलब ये भी नहीं है कि मैं बिल्कुल ही हर चीज़ जो है इधर उधर की, मीन्स के कुछ भी मैं वीडियो कभी भी बना सकती हूँ, ऐसा नहीं है। मेरा सिर्फ दो से तीन टॉपिक हैं, मीन्स के एक मेरा टॉपिक है वज़ीफ़ा, जो कि मैं ख़ुद अगर कर रही होती हूँ, जो मैं पढ़ती हूँ या मेरी फैमिली पढ़ते हैं, तो फिर वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, ठीक है। उसके अलावा साथ साथ मेरी टिप्स आ रही होती हैं और वीडियो जो मेरी होती है ना, उसमें मैं कभी बाहर का व्लॉग दिखा रही होती हूँ, तो मतलब इससे इस वजह से मैं इसको जो है मल्टीपल कंटेंट कहती हूँ। लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं कभी भी कुछ भी जैसे उठा के उसमें डाल देती हूँ, ऐसा नहीं है। मेन चीज़ें यही होती हैं कि या तो मेरी एक रेसिपी चल रही होती है, उसके ऊपर मैं टॉपिक वज़ीफ़े का चल रहा होता है, रेसिपीज़ ना बता रही हूँ लेकिन वीडियो रेसिपी की चल रही होती है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मैं सामने आकर वीडियो नहीं बनाती। बहुत कम मेरी दो वीडियोज़ हैं जिस पर मैंने हिजाब में वीडियो बनाई हुई है, वो सिर्फ दो वीडियो हैं, उसके अलावा मैं कभी भी सामने नहीं आती। तो वो वीडियो अगर आप लोग देखना चाहें तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। एक मेरी मोनेटाइजेशन वाली एक मोटिवेशनल वीडियो है, उसके अलावा मेरे एक तहज्जुद स्टोरी, उसके अलावा मैं किसी वीडियो में भी सामने नहीं आई, ठीक है। तो वो भी सिदरा वाली वीडियो में। तो जी मैं आपको बता दूं कि साथ साथ बस ये हो रहा होता है कि मेरा कंटेंट में ना वीडियो में ये चल रही होती है। आज मैं आपको इसीलिए ये चीज़ क्लियर कर रही हूँ क्योंकि कुछ लोग अगर वीडियो स्टार्ट से देख के थोड़ा बहुत और फिर छोड़ के चले जाते हैं, उनको नहीं कहानी पता होती है कि ये क्या मैं डाल रही हूँ। तो मैंने सोचा आज मैं क्लियर कर दूँ कि मैं आ, साथ साथ रेसिपीज़ अगर आप लोग देखना चाहें तो वो भी देख सकते हैं। उसके साथ मैं अपना टॉपिक भी डिस्कस कर लेती हूँ और बाहर के व्लॉग्स भी दिखा देती हूँ। तो बस अच्छा, आज मैंने ना शिमला मिर्च पनीर बनाया था और ये इतने मज़े का बनता है। आप लोग इस रेसिपी को आपने देख तो लिया है, नोट डाउन कर लीजिएगा और बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी है। कुछ अगर ना समझ में आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं, वो मैं इंशाअल्लाह उसका रिप्लाई कर दूँगी और कोशिश करूँगी कि मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी कंप्लीट रेसिपी दे सकूँ।
कोशिश करूँगी, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि नहीं टाइम हो पाता है, क्योंकि एडिटिंग में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो जी आज का जो खाने का जो टॉपिक था जिसमें मैंने आपको बताया कि खाना बनाने से आ, अगर आप जो चीज़ मैं वजीफ़ा आपको बताने वाली हूँ वो अगर आप करेंगे ना तो उससे आपके खाने में इतनी ज़्यादा टेस्ट होगा कि खाने वाले आपकी तारीफ़ें किए बिना बिल्कुल नहीं जाएंगे, इतना टेस्टी खाना बनेगा। तो ज़रूर आपने इस वजीफ़े को पढ़ना है। वजीफ़ा बिल्कुल छोटे से तीन अल्फाज हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है कुछ भी पढ़ना, और तीन अल्फाज पढ़ने हैं और बस। उसके बाद आप ख़ुद इसका जादू देखिएगा कि आपके खाने में कितना ज़्यादा टेस्ट होता है। बाकी एक चीज़ तो यही है कि खाना अगर दिल से बनाया जाता है ना तो वो तो वैसे भी बहुत ही टेस्टी बनता है, जो बात है। लेकिन अगर कभी बेदिली से बनाओ ना और फिर दिल नहीं होता तो फिर आप लाजमी <laughs> इसके ऊपर पढ़ के फूँक दें तो इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा इससे फ़र्क होता है और बहुत ही टेस्टी सा खाना बन रहा होता है। तो जी जब भी आप खाना बनाने स्टार्ट करें ना तो उसके टाइम से पहले पहले सबसे पहले तो आप वज़ू करके खाना बनाना स्टार्ट करें, ठीक है। वज़ू करने के बाद अगर बिलफ़र्ज़ नहीं भी आपका वज़ू है तो भी आप खाना बनाते हुए इसको पढ़ के फूँक सकते हैं। आपने तीन बार पढ़ना है, अलसिन बिलसिन अलसिन बिलसिन अलसिन बिलसिन, ये तीन वर्ड आपने इस तरह से तीन बार पढ़ना है। और पढ़ के जब आप अपने खाने के ऊपर दम करेंगे ना, पकते हुए में आपने बस थोड़ी थोड़ी देर बाद ना पढ़ के और उसके ऊपर फूंक मारनी है जो भी आप खाना बना रहे हैं, और बस आप उसके ऊपर दम कर दें। और जब आप खाएंगे ना तो आप हैरान रह जाएंगे उसका टेस्ट देखकर। उसके अलावा साथ साथ अगर हो सके तो सबसे पहले आप तीन बार जो है वो तीसरा कलमा भी पढ़ लें। पढ़ने के बाद स्टार्ट करें, बीच में अलसन बिलसन पढ़ के फूकती रहें। मुझ मैंने ये बहुत बार आज़माया हुआ है, क्योंकि ऐसा होता था कि कभी कभी मैं वैसे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अपनी तारीफ़ नहीं कर रही, लेकिन वैसे ही मैं बता रही हूँ कि मैं खाना अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा बनाती थी और सबको ही पसंद आता था। मतलब खाना वो होता है कि दूसरा उसकी तारीफ़ करे, अगर अच्छा है तो दूसरा उसकी तारीफ़ करेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे खाने की हर बंदा तारीफ़ करता था। तो कभी कभी ऐसा होता था कि कभी मुझसे कुछ चीज़ें, क्योंकि हर चीज़ में हम परफेक्ट नहीं होते हैं ना, तो मुझसे ना ज़्यादातर देसी खानों के अंदर जैसे कुछ ऐसे आइटम्स होते हैं जो कि हम सब्ज़ियाँ वगैरह बनाते हैं, सब्ज़ियाँ भी अच्छी बन जाती थी, लेकिन कुछ कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारे घरों में नहीं बनती थी ना, वो मुझसे बिल्कुल अच्छी नहीं बनती थी, जो मैंने पहले कभी ट्राई नहीं की। जबकि मैंने इटालियन, चाइनीज़ और हर तरह के अरबिक डिशेस न्यू बार फ़र्स्ट टाइम भी ट्राई किए ना तो भी अच्छी बनी है। लेकिन जो देसी खाने उसके अंदर अक्सर ऐसा होता था कि कोई जैसे कि लोबिया हो गया या फिर आ, सेम की फली, मतलब इस टाइप की जो जितनी भी वेजिटेबल्स वगैरह और फिर इस तरह के बीन्स और ये सब होती थी ना, तो ये मुझसे बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनते थे।
तो मैं मैंने काफ़ी बार कोशिश करके भी बनाई लेकिन नहीं अच्छा बना। तो उस टाइम पर अगर मैं इसको पढ़ के फूँकती थी ना तो फिर मुझे अलग ही इसका रिज़ल्ट नज़र आता था कि कभी कभार मैंने अगर उसके नेक्स्ट टाइम पढ़ के फूँका तो वो चीज़ बहुत अच्छी बनती थी। तो बस यही था आज का मेरा व्लॉग। उम्मीद है कि आपको ये व्लॉग पसंद आएगा। जब भी आप खाना बनाएं, जब भी आप कुछ भी बनाने खड़ी हो, छो इवन कि आप चाय भी बना रहे हैं ना, तो भी आप उसके ऊपर भी पढ़ के इसको फूकें, अपने दिल में पढ़ती रहें थोड़ी थोड़ी देर में, लेकिन थ्री टाइम्स ही पढ़ना है, ठीक है। ये नहीं कि लगातार अलसन बिलसन अलसन बिलसन ही पढ़ती रहें, सही है। उसके बाद आपने ना थोड़ी थोड़ी देर में जैसे फूकते रहना है उसको, तो ये बहुत ज़बरदस्त आपको जो है वज़ीफ़े का रिज़ल्ट मिलेगा आपको इंशाअल्लाह। तो ज़रूर इसको जो है वो ट्राई कीजिएगा। तो जी यहाँ पे मेरे सैंडविचेस भी रेडी हो चुके थे, क्योंकि शाम का टाइम होता है ना, जब मेरे हस्बैंड के आने का टाइम होता है उस टाइम पे मुझे कुछ ना कुछ लाज़मी ऐसा बनाना पड़ता है कि वो फिर ना आने के बाद, क्योंकि फ़ौरन से वो खाना वगैरह तो हम लोग नहीं खाते। तो जो चार पाँच छः बजे का टाइम होता है ना, तो उस टाइम मेरे हस्बैंड आते हैं, तो आते हैं हम लोग सबसे पहले कुछ रिफ़्रेशमेंट कर लेते हैं। रिफ़्रेशमेंट में मतलब कि पूरा नहीं, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ थोड़ी बहुत चीज़ें, कभी सैंडविचेस बना लिए तो कभी बर्गर बना दिया नॉर्मल, कभी जो है कबाब वगैरह फ्राई कर दिए या कभी नूडल्स, इस तरह की चीज़ें मैं बना के देती रहती हूँ। तो उससे वो काफ़ी जैसे थोड़ा सहारा हो जाता है, उसके बाद फिर खाना बन जाता है। तो जी उम्मीद है कि आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा। तो जी छोटा सा मेरा व्लॉग था, लेकिन बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई, आपने ज़रूर इसको ट्राई करना है, पढ़ना ज़रूर है इसको, क्योंकि ये देखें कि हर बंदा जब एक सुबह का थका हारा काम पर गया हुआ होता है, जो जेंट्स होते हैं, और फिर वापस आने के बाद उन यही एक होता है कि आने के बाद एक ढंग का अच्छा खाना मिल जाए, और फिर अगर वो भी अच्छा ना हो तो फिर क्या फ़ायदा एक बंदे का इतना मेहनत करके कमा के लाने का कि जब उसको ढंग का खाने को ना मिले। तो कोशिश किया करें कि अच्छी से अच्छी चीज़ें बनाएं अपनी फैमिली के लिए। तो जी अब जल्दी जल्दी से अपने कमेंट्स विनर के नाम ले लेते हैं। Nida new life official, Malik vlogs, F K collection, S A K I Duniya, Fiziz cooking, Almas Saqib, cook with Noor. तो जी ये हैं आज के कमेंट्स विनर। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि मैं आपका वीडियो में नेम लूँ तो फिर ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, फुल वॉच करें और अच्छा सा बड़ा सा कमेंट करें। इंशाल्लाह मैं आपका नेम भी ज़रूर लूँगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इन सबको लाजमी सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।